Hello friends, welcome to civil thunder. आज हम पढ़ेंगे आपका जो एक PLASTERING होता है उसमें कितने अमाउंट का cement sand एंड वाटर लगता है। मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए आपका एक 10 metre length and 10 metre breadth का वॉल को एग्जाम्पल में लिया हूँ। सो लेट्स स्टार्ट। तो PLASTERING हम क्यों करते हैं? तो PLASTERING हम करते हैं हमारा जो वॉल है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए। बेसिकली हमारा जो PLASTERING होता है वो जो हमारा इम्परफेक्शन होता है ब्रिक वर्क पे उसे रिमूव कर देता है एंड जो आपका सरफेस होता है वो स्मूथ रखता है क्योंकि हमें पेंटिंग के लिए आसान होगा। मैं यहाँ पे आपको एक MIX RATIO एंड उसका यूजेस के बारे में बोलूँगा। हमारा जो PLASTERING होता है उसमें हम जो MIX RATIO यूज़ करते हैं वन इस टू फाइव का, वो हम इंटरनल PLASTERING के लिए यूज़ करते हैं। यहाँ पे जो 1 हो गया आपका CEMENT हो गया एंड जो आपका 5 है वो फाइन एग्रीगेट हो गया। फाइन एग्रीगेट का मतलब आपका SAND हो गया। एंड यहाँ पे आपका जो वन इस टू फोर हुआ है, वन इस टू फोर हमारा लगता है सेलिंग एंड एक्सटर्नल वर्क्स के लिए। यहाँ पर भी आपका 1 CEMENT है एंड 4 जो है वो फाइन एग्रीगेट है। एंड हमारा जो एक्सटर्नल वर्क होता है जो कि सीवियर क्लाइमेट कंडीशन में रहता है उसमें हम वन इस टू थ्री का MIX RATIO यूज करते हैं। देन आपका जो FIRST COAT होता है PLASTERING का, वो उसका जो THICKNESS होता है वो ट्वेल्व एम एम का होता है एंड हम इसे रफ कोट और प्राइमरी कोट भी बोलते हैं। एंड PLASTERING जो है दो कोट में होता है, तो जो SECOND COAT होता है उसका जो THICKNESS होता है वो एट एम एम का होता है एंड हम इसे फिनिश कोट और सेकेंडरी कोट बोलते हैं। तो बेसिकली हमारा जो टोटल PLASTERING हो गया वो हो गया हमारा FIRST COAT and SECOND COAT का कॉम्बिनेशन। तो हम PLASTERING दो कोट में करते हैं। तो यहाँ पे PLASTERING के बारे में डिटेल्स में जानने से पहले कुछ वैल्यू आपको याद रखना है। जैसे कि आपका जो एक बैग CEMENT होता है उसका जो वेट है वो 50 किलो का होता है एंड आपका जो ड्राई डेंसिटी है CEMENT का वो 1440 केजी पर मीटर क्यूब का होता है एंड आपका जो SAND है उसका ड्राई डेंसिटी 1442 केजी पर मीटर क्यूब होता है। इस वैल्यू हम 1442 और 1600 केजी पर मीटर के बीच में जो भी वैल्यू आप ले सकते हैं आपको SAND के देखकर। ये वैल्यू कहाँ से आया और इस वैल्यू का मतलब क्या है, मैं मेरा जो प्रीवियस वीडियो है उसमें डिटेल्स पे बता चुका हूँ। आप अगर नहीं देखे हो तो आई बटन क्लिक करके भी आप यहाँ पे देख सकते हो। उसमें मैं 1 मीटर क्यूब कंक्रीट के लिए कितना cement sand एंड एग्रीगेट लगेगा उसके बारे में मैं डिटेल्स पे बताया हूँ। हमारा जो वॉल लेंथ एंड ब्रेथ है वो हम अज्यूम करते हैं 10 मीटर का एंड 10 मीटर का एंड हम जो MIX RATIO यूज करेंगे तो वो हो गया हमारा वन इस टू फाइव, मतलब हमारा जो FIRST COAT है उसके लिए हम वन इस टू फाइव रेशियो का cement एंड SAND यूज करेंगे एंड हमारा जो SECOND COAT है इसलिए हम वन इस टू थ्री मतलब वन भाग आपका जो है Cement है एंड जो थ्री पोर्शन है वो हमारा फाइन एग्रीगेट मतलब Sand है। तो सेकेंड कोट के लिए हम one is to three use करेंगे एंड फ़र्स्ट कोट के लिए हम one is to five use करेंगे। हमारा जो फ़र्स्ट कोट है उसके जो THICKNESS रहेगा हमारा हम ट्वेल्व एम एम रखेंगे एंड जो हमारा सेकेंड कोट रहेगा उसका जो THICKNESS रहेगा हम एट एम एम रखेंगे। हमारा जो फर्स्ट स्टेप है हमें उसमें आपका जो टोटल एरिया है उसे कैलकुलेट करना है। तो एरिया कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना है, हमारा जो लेंथ एंड ब्रेथ है वाल का वो तो टेन मीटर का एंड टेन मीटर का है, इसलिए हमारा जो एरिया है टोटल हो गया वन हंड्रेड मीटर स्क्वायर का। तो सेकेंड स्टेप पे हम कैलकुलेट करेंगे वॉल्यूम ऑफ फ़र्स्ट कोट। तो वॉल्यूम ऑफ फ़र्स्ट कोट हमारा जो आएगा वो हो जाएगा total area and THICKNESS of plastering. तो हमारा जो टोटल एरिया है वो तो वन हंड्रेड मीटर स्क्वायर है, पर हमारा जो THICKNESS of first coat plastering था वो तो ट्वेल्व एम एम का था, इसलिए हम ट्वेल्व एम एम को मीटर में कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं वैल्यू पुट किया zero point zero one two, तो हमारा जो वॉल्यूम ऑफ फ़र्स्ट कोट है वो आ जाएगा वन पॉइंट टू मीटर क्यूब। तो हमारा जो वॉल्यूम ऑफ सेकेंड कोट है वो आ जाएगा हमारा total area into THICKNESS of plastering. तो हमारा टोटल एरिया है वन हंड्रेड मीटर स्क्वायर एंड हमारा जो THICKNESS था सेकेंड कोट का वो था एट एम एम का। तो एम एम को हम मीटर पे कन्वर्ट किए तो आ, आ गया हमारा zero point zero zero eight. So finally zero point eight metre cube हमारा आ गया वॉल्यूम ऑफ सेकेंड कोट का। देन अब हम थर्ड स्टेप में हमें कैलकुलेट करना है जो हमारा Cement and Sand का क्वांटिटी REQUIREMENT है फ़र्स्ट कोट पे, हम उसे कैलकुलेट करेंगे। फ़र्स्ट कोट में हमारा जो रेशियो था Cement and Sand का वो था वन इस टू फाइव। तो Cement हमें जो क्वांटिटी है उसे कैलकुलेट करने के लिए उसका जो बेसिक फार्मूला है, तो फार्मूला है total volume of first coat plastering into number of parts of cement divided by total parts. हमारा जो total volume of first coat plastering था वो हो गया हमारा one point two into number of parts of cement जो कि यहाँ पे वन है डिवाइडेड बाई टोटल पार्ट्स मतलब five plus one is equal to six. तो हमारा वो आ गया zero point two metre cube. Similarly sand के लिए हम कैलकुलेट करेंगे total volume of first coat plastering into number of parts of sand divided by total parts. तो हमारा जो total volume of first coat plastering के लिए हमारा जो वॉल्यूम है तो वन पॉइंट टू ही है, तो हमारा जो number of parts of sand है तो वो तो फाइव था, तो टोटल पार्ट्स जो हो गया हमारा five plus one six, so answer आ जाएगा आपका वन मीटर क्यूब। हमें फ़र्स्ट कोट जो है PLASTERING का इसलिए हमारा Cement चाहिए ज़ीरो पॉइंट टू मीटर क्यूब का जो क्वांटिटी है Cement का, और जो Sand का क्वांटिटी है वो चाहिए हमें वन मीटर क्यूब का। तो अब हम फोर्थ स्टेप कैलकुलेट करेंगे। तो फोर्थ स्टेप में क्या होगा, हमारा थर्ड स्टेप में हम हमारा जो cement and sand quantity required था वो हम फर्स्ट कोट के लिए निकाल रहे थे, पर हमारा फोर्थ स्टेप में हम सेकेंड कोट के लिए आप cement and sand quantity को निकालेंगे। तो हमारा जो सेकेंड कोट है वो उसका जो मिक्स प्रोपोर्शन था वो था वन इस टू थ्री, मतलब आपका वन जो है cement है एंड थ्री जो है Sand है। तो इसलिए जो cement का क्वांटिटी है वो हम कैलकुलेट करेंगे total volume of second coat plastering into number of parts of cement divided by total parts. हमारा जो वॉल्यूम था सेकेंड पार्ट का वो था 0.8, तो हम मल्टीप्लाई करेंगे जो हमारा cement का पार्ट है वो तो था 1 डिवाइडेड बाय टोटल पार्ट्स, मतलब 3 plus one is equal to four. So हमारा आंसर आ जाएगा 0.2 मीटर क्यूब। Then हमारा जो Sand है उसे हम कैलकुलेट करने के लिए total volume of second coat plastering into number of parts of sand divided by total parts. तो हमारा जो टोटल वॉल्यूम था सेकेंड कोट के लिए वो था 0.8 एंड मल्टीप्लाई करेंगे number of parts of sand जो कि था 3 एंड टोटल पार्ट्स हो गया हमारा 4। तो हमारा Sand का जो है क्वांटिटी वो आ गया 0.6 मीटर क्यूब पर सेकेंड कोट। तो अब हम कैलकुलेट करेंगे हमारा जो फिफ्थ स्टेप है वो हो गया हमारा total volume of cement and total volume of sand. तो टोटल वॉल्यूम ऑफ cement जो है हमारा हो गया 0.2 प्लस 0.2, मतलब आपका फर्स्ट कोट में लगा 0.2 मीटर क्यूब का cement एंड सेकेंड कोट में लगा 0.2 मीटर क्यूब का cement. So total 0.4 metre cube का cement हमें चाहिए। एंड जो आपका टोटल वॉल्यूम ऑफ Sand है वो हो गया फर्स्ट कोट में 1 प्लस सेकेंड कोट में 0.6 मीटर क्यूब। सो उसका आंसर आ जाएगा 1.6 मीटर क्यूब। सो हमें टोटल 0.4 मीटर क्यूब cement चाहिए and total 1.6 metre cube sand चाहिए। Then हमारा जो सिक्स स्टेप है हम अब कैलकुलेट करेंगे हमारा जो 0.4 मीटर क्यूब cement आया एंड 1.6 मीटर क्यूब Sand आया तो उसका क्वांटिटी हम निकालेंगे। हमारा जो ड्राई डेंसिटी ऑफ cement है वो हो गया 1440 केजी पर मीटर क्यूब। सो हमारा जो 0.4 मीटर क्यूब cement है जो हमारा वो हो गया, हम कैलकुलेट करने से हमारा आ गया 576 केजी जो कि 12 बैग cement है। एंड जो ड्राई डेंसिटी ऑफ Sand है वो हो गया 1442 केजी पर मीटर क्यूब। सो 1.6 मीटर क्यूब जो Sand आया था हमारा उसके लिए हम कैलकुलेट करने से हमारा आ गया 2307 केजी Sand। तो फाइनली आपका cement एंड Sand का वैल्यू हमें पता चल गया, हमें 12 बैग cement चाहिए एंड 2307 केजी Sand चाहिए। तो अब हम कैलकुलेट करेंगे वाटर कितना चाहिए, क्योंकि वाटर के अलावा तो हम मिक्स नहीं कर सकते हैं ना। तो हमारे वाटर कैलकुलेट करने के लिए जो सेवन स्टेप में हम कैलकुलेट करेंगे तो वाटर जो हम ऐड करेंगे 20% ऑफ टोटल ड्राई मटेरियल। हम जो वाटर ऐड करेंगे वो हो गया हमारा 20% of total dry material. Dry material का मतलब आपका जो cement एंड Sand था, तो 20% ऑफ 576 केजी जो आपका cement आया एंड 2307 जो आपका Sand आया, उसे मिलाने से हमारा आ गया आंसर 577 लीटर्स। तो बेसिकली आपको मैं बताऊंगा तो समरी क्या है, फाइनल समरी जो है हमारा, हमारा जो cement sand and water requirement है 100 मीटर स्क्वायर ऑफ वॉल के लिए, तो फाइनल हमारा आ गया सीमेंट हमें चाहिए 12 बैग्स एंड हमारा जो Sand है वो चाहिए हमें 1442 के जी का Sand एंड हमारा जो वाटर चाहिए हमें 577 लीटर का वाटर चाहिए। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला तो please like and share this video and subscribe my channel the civil thunder. Thanks for watching.